मार्वल में इतने सालों से थॉर को देखने के बाद हम सबके मन में थॉर का एक बहुत ही अच्छा सा परसेप्शन बन गया है। ये एक सुपर हीरो है, लोगों की मदद करता है, बिजली का देवता है और एक ऐसा हथौड़ा उठाता है जिसे कोई और नहीं उठा सकता जब तक वो वर्दी ना हो। लेकिन God of War रैग्नारोक का थॉर बहुत ज्यादा अलग है। ये हमारे वाले थॉर से थोड़ा ज्यादा खाते पीते घर का है, उसके भी ऊपर से गालियां वालियां देने में बिल्कुल भी नहीं हिचकता और चरित्र के हिसाब से इससे बड़ा लहसुन पूरी दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, ये खुद भी एक हाफ जायंट है, लेकिन उसके बाद भी इसे दूसरे जायंट्स को टॉर्चर करके मारने में कोई फर्क नहीं पड़ता। इस यूनिवर्स में एक बार अपने पिता की मौत हो जाने पर एक छोटे से बच्चे ने उनकी ग्रेव पे थॉर की स्टैचू लगाई और उसी समय पर थॉर देवता अपीयर हो गए और इस चीज से माँ और बेटा दोनों बहुत खुश हुए। उन्होंने सोचा कि थॉर उनकी मदद के लिए आया, लेकिन थॉर वहां पे बैठा, उसने दारू पी और उसके बाद उसने बहुत बुरे बुरे कांड करना शुरू किए। उस बच्चे की मां के साथ उसने वो सब कुछ किया जो बोला नहीं जा सकता और उसे मारने के बाद बेटे को अकेला छोड़ दिया। तो मतलब हमारे वाले थॉर के साथ हुआ है और ये वाला थॉर करता है।